प्रसार भार्ती अभिलिक हगार की प्रस्तुति सबा बहार सुनहेरे दौर का अनमूल खजाना दूसरे विश्वयुद्ध की विभीशिका बढ़ती जा रही थी हिटलर ने यॉर्प जीतने के बाद रूस पर हमला कर दिया दूसरी ओर जापान ने अमरीका के पर हर्बर पर हमला किया इससे युद्ध सच्चे अर्थों में विश्वयुद्ध में बदल गया जर्मनी के हमले ने युद्ध की सीमाई पूर्व की ओर पढ़ा दिया उधर अमरीका अब तक प्रिटन का मददकार था पर अब उसे स्वयम युद्ध में उतरना पड़ा जापान जितनी तेजी से बढ़कर सिंगापूर तक आ गया था उससे अमरीकी राष्टुपती रूस्विल्ट और ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल दोनों ही सहम गए थे अमरीका के ब्रिटिश प्रधानमंत्री से कहा कि हिंदुस्तानी नेताओं से सुलह कर लेनी चाहिए ब्रिटिश सरकार भी उस समय अमरीका की इस सलाह की एक दम उपेक्षा नहीं कर सकती थी उसने कुछ हद तक अपनी नीती बदलने का फैसला भी कर लिया आखिर ब्रिटिन ने भारत के प्रती अपना रुख बदला पहले जवाहरलाल नहरू और मौलाना आजाद को जेल से रिहा किया गया दरसल सरकार जानना चाहती थी कि बदलेवे हालात में कॉंग्रेस का रुख कैसा है बाद में धीरे धीरे अन्ने नेताओं को भी छोड़ दिया गया उधर सुभाश चंद्र बोस ने जेल में अंशन कर दिया था उनकी हालत बिगड़ने लगी तो सरकार को उन्हें बिना शर्त रिहा करना पड़ा किन्तु अब उन्हें अपने ही घर में नजर बंद कर दिया गया था उनके घर पर कड़ा पहरा रहने लगा क्यूंकि ब्रिटिश सरकार उनकी उग्रवादी गतिविधियों के प्रती सतर्क थी 27 जन्वरी 1941 की रात लगभग एक बचे सुभाष चंद्रबोस कलकत्ता में अपने एलगिन रोड़ वाले मकान से एक मौलाना की वेश में निकल गए वो इसी वेश में सीधे पेशावर पहुँचे पेशावर से एक गूंगे पठान की वेश में वो अफगानिस्तान पहुँचे जहां से जर्मन दूतावास की मदद से वो जर्मनी की राश्थानी बर्लिन पहुच गए उनके पासपोर्ट का नाम ओर्लैंदो माजोटा था जर्मनी में जब हिटलर से मिले तो उसने इनका स्वागत किया और इनकी युजनाओं पर विचार किया हिटलर ने सुभाष चंद्रबोस को पूरी सहायता देने का आश्वासन दिया इसके बाद सुभाष चंद्रबोस इटली भी गए और मुसोलिनी से भीट की जर्मनी वापस लोट कर उन्होंने आजाद हिंद संग और आजाद हिंद फौज की स्थापना की नवंबर 1941 में उन्होंने आजाद हिंद रेडियो की स्थापना की और उसके जरीए धुआ धार प्रचार कार्य आरंब कर दिया भारती नेताओं और ब्रेटिश सरकार को नेताजी सुभाष चंद्रबोस के बारे में अब तक कुछ पता नहीं था किन्तु जर्मिनी से आजाद हिंद रेडियो के प्रसारणों को सुनने के बाद ही उन्हें पता लगा कि वो कहा है मौलाना आजाद लिखते हैं इस बीच जर्मिनी और जापान से जो प्रचार शुरू हुआ था उसका हिंदुस्तान में बहुत लोगों पर असर पड़ा जापानी वायदों से बहुत लोग आकरशीत हुए उन्हें लगा कि जापान हिंदुस्तान की आजादी और एशियाई एक्ता के लिए काम कर रहा है मौलाना आजाद ने सुभाश चंद्र बोस के विदेश चले जाने पर महात्मा गांधी की प्रतिक्रिया के बारे में भी लिखा है उनका कहना है कि मैंने ये भी पाया कि सुभाश चंद्र बोस के रहस्यमय तरीके से जर्मनी चले जाने का गांधी जी के मन पर बड़ा भारी असर पड़ा है पहले बोस के कई काम उन्हें पसंद नहीं आये थे पर अब तो मुझे उनका दृष्टिकोंड बदला हुआ लगा उनकी कई बातों से मुझे लगा कि सुभाश चंद्र बोस ने हिंदुस्तान से निकल जाने में जिस साहस और चतुराय का परिचय दिया उसकी प्रती उनके मन में प्रशंसा का भाव था सुभाश चंद्र बोस के लिए इस प्रशंसा भाव में अंजाने ही समूची युद्ध स्थिती के प्रती उनके दृष्टिकोंड को प्रभावित किया था उधर जापान में रासबिहारी बोस प्रवासी भारतियों को संगठित कर चुके थे दक्षण पूर्व एशिया में इंडियन इंडिपेंडेंडेंस लीग आजाद हिंद संग की स्थापना हो चुकी थे और स्वयम रासबिहारी उसके अध्यक्ष थे सिंगापूर विजय के बाद कैप्टन मोहन सिंग के नित्रत्व में आजाद हिंद फौच की स्थापना हुई और भारतिये युद्धबंदियों को उन्हें सौप दिया गया प्रवासी भारतिये तो आजाद हिंद फौच में भरती हो रहे थी युद्ध बंदियों के शामिल हो जाने से आजाद हिंद फौज की शक्ति और भी बढ़ गई इसके बाद बैंकॉक में आजाद हिंद संग का सम्मेलन हुआ जिसके अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की इस सम्मेलन में आजाद हिंद फौज की स्थापना को विदिवत रूप दिया गया इसी सम्मेलन में विदिवत एक प्रस्ताव थी पास किया गया उसमें कहा गया उसने प्रभाव का उप्योग करे रंगून के पतन से ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल के हाथ पैर फूल गए उसने ततकाल खोशना की कि ब्रिटिश सरकार कॉंग्रेस का सहयोग प्राप्त करने को तयार है वो भारत की राशनीतिक और वैधानिक रुकावटों को दूर करने के लिए सर्स्टेफ़ोट कृप्स को भारत भेज रहे हैं सर्स्टेफ़ोट कृप्स ब्रिटन में युद्ध कालीन मंत्री मंडल के सदस्य थे उन्हें भारत के शुपचंतकों में समझा जाता था और ऐसा विचार था कि भारत की आजादी के प्रती उनकी पूरी सदभावनाय है सर्स्टेफ़ोट कृप्स 22 मार्च 1942 को भारत पहुँचे और 20 दिनों तक उन्होंने भारतिये नेताओं से बातचीत की वो समाजवादी थे और भारत के कई बड़े राश्चवादी नेताओं से उनकी दोस्ती थी इसलिए भारत ये जनता को आशा बंधी कि क्रिप्स के आने से समस्याओं के अच्छे समाधान प्राप्त होंगे किन्तो गांधी जी ने क्रिप्स के विचारों सुझावों पर दूसरी ही प्रतिक्रिया व्यक्त की थी उन्होंने कहा क्रिप्स योजना ऐसे बैंक के पोस्टिडिट जेक के समान है जो फेल होने जा रहा है गांधी जी ने कृप्स के साथ वारता में भाग लेने से पहले ही इनकार कर दिया था लेकिन किरप्स ने गांधी जी से अपने पूर्व परिचय का इस्तिमाल किया और वारता में शामिल होने के लिए उन्हें मना भी लिया क्रिप्स के सुझाव किसी को पसंद नहीं आए उनका कहना था कि राश्ट्रिय सरकार अल्प संख्यकों की रक्षा के लिए ब्रिटिश शासन के वादों के खिलाफ हो सकती है इसलिए ब्रिटिश शासन ये कभी नहीं चाहेगा कि बहु संख्यक दल सत्ता पर अपना संपून प्रभुत्व स्थापित कर ले क्रिप्स ये भी चाहते थे कि नई सरकार में सभी पूर्वाधिकार वॉय सुराय के पास सुरक्षित रहें जवाहरलाल नहरू ने इन प्रस्तावों को स्विकार नहीं किया उन्होंने कहा मेरे पुराने मित्र क्रिप्स शैतान के वकील बन कराए है और उनकी योजना को लागू करने का मतलब है क्रिप्स योजना को मुस्लिम लीग ने भी ये कहकर अस्विकार कर दिया कि इसमें सामप्रदाइक आधार पर देश के विभाजन की मांग नहीं मानी गई गांधी जी ऐसे किसी सुझाव को मानने को तयार नहीं थे जिसका मतलब ये था कि हिंदुस्तान लडाई में भाग ले फिर चाहे वो प्रस्ताव हिंदुस्तान की राशनीती के लिए कितना ही अनुकूल क्यों ना हो आखिर स्टेफोर्ट क्रिप्स के प्रस्ताव सभी ने नामन्जूर कर दिये और उन्हें असफल होकर वापिस जाना पड़ा मौलाना अजाद ने कॉंग्रिस अध्यक्ष के हैसियत से घोशना की कि ऐसा लगता है कि ब्रिटिश सरकार भारत की ठीक ठीक रक्षा नहीं करना चाहती है उसे बस इसी बात का फिक्र है कि सामराज्य कायम रहे उधर बरलिन रेडियो से सुभाष चंद्र बोस के प्रसारण जनता में नई चेतना जगा रहे थे भारत ये जनता अब यहीं चाहती थी कि युद्ध में अंग्रेजों की कोई मदद न की जाए सुभाष चंद्र बोस अपने प्रसारणों में कह रहे थे हमें युद्ध की स्तिती से लाब उठाकर देश की स्वाधिन्ता चल्दी ही प्राप्त करनी चाहिए इस काम में ब्रेटिन के शत्रों से मदद लेना कोई बुरी बात नहीं है इस समय तक गांधी जी के विचारों में भी उग्रता आने लगी थी वो कहने लगे थे कि भारत में ब्रेटिश सामराज्य को तुरंत समाप्त होना चाहिए ब्रेटिश सरकार के वाधों से उनका विश्वास उठ चुका था क्रिप्स मिशन की असफलता से सारे देश में निराशा और क्रोथ की लहर दोड़ गई थी जनता भी ये चाहती थी कि अंग्रेजों को भारत से चले जाने के लिए मचबूर किया जाहिए ताकि भारत अपनी समस्याएं स्वैम सुलचा सके और अपनी रक्षा स्वैम कर सके 39 एप्रिल से 2 मई तक इलहबाद में कॉंग्रेस महासमिती की बैठक हुई इसमें गांधी जी ने तो भाग नहीं लिया पर उनका मसौदा मीरा बहन ने पढ़कर सुनाया था इस बैठक में एक संक्षिप्थ प्रस्ताफ पास किया गया उसमें कहा गया भारत अपनी शक्ति से स्वतंत्रता प्राप्त करेगा और उसी तरह उसे बनाई भी रखेगा न के बल भारत के हित्में बलकि ब्रिटेन की सुरक्षा और विश्वशान्ति तथा स्वतंत्रता के लिए ये जरूरी है कि ब्रिटेन भारत पर से अपना कब्ज़ा हटा ले गांधी जी ने दुर्ण निश्चय कर लिया था कि अब वो समय आ चुका है जिसकी उन्हें प्रतीक्षा थी वो अब युद्ध का नितृत्व करने को तैयार थे जिन लोगों ने उस समय गांधी जी को शांत रहने का सुझाव दिया उनसे गांधी जी ने स्पष्ट कह दिया यदि मैं आपकी बात माल लूँ तो मुझे अपने अंदर के आवाज को दबा देना होगा मेरी अंतर आत्मा कहती है कि मुझे अकेले ही संसार से लोहा लेना पड़ेगा उनका ये अटूट विश्वास था कि इस बार जो लड़ाई होगी वो व्यक्तिगत स्तर से नहीं सामोहिक रूप से होगी ये खुली चुनोती थी गांधी जी के इन विचारों को सुनकर सारा संसार आश्चर रिचकित रह गया था तब कॉंग्रस कमेटी ने जो प्रस्ताव पारित करके सारे देश में प्रचारित किया वो भी अत्यंत महत्व पूहन था प्रस्ताव में कहा गया था ये कमेटी भारत की स्वाधीनता के अटल अधिकार का समर्थन करने के उद्देश से अहिंसात्मक प्रणाली से और देश व्यापी पैमाने पर विशार संगर्ष चालू करने की स्विकृती देती है जिससे देश में गत 22 वर्षो के शान्ती पूल संगराम में संचित की गई समस्थ अहिंसात्मक शक्ति का उप्योग हो सके ये संगराम गांधी जी के नेत्रुट्ट में होगा ये कमेटी उनसे प्रस्तावित कारवाईयों में राष्ट का नित्रत्य करने की प्राथना करती है